तेरहवीं शताब्दी में राजा कुंवर राय सिंह का शासन था, जो खोरगढ़ के नाम से जाना जाता था। राजा खोर कन्नौज के राजा जयचंद के प्रति उत्तरदायी था। राजा खोर एक धार्मिक प्रकृति का,शिवा का घोर अनुनायी था। उसने स्वर्गद्वारी में एक किले का निर्माण कराया, जिसमें एक चौमुखी शिवा का मंदिर भी था। वास्तव में खोर राजा कन्नौज के गहरवार थे, जो गुरु गोरखनाथ के परम भक्त थे। खोर नगर या स्वर्गद्वारी गहरवार शासकों की राजधानी थी। असल में लख बंजारा के पुल के पास बाग थे। यहाँ लाखों पशुओं का मेला संचालित होता था। यहाँ गौशाला में लाखों गायों की सेवा का इंतजाम था। गाय पालन हमारे देश की प्राचीन प्रथा है। फर्रुखाबाद में यह प्रथा इसके निर्माण से लगभग 600 वर्ष पहले की है। हिंदू धर्म में गौशालाओं का बड़ा महत्व रहा है। स्वतंत्रता से पहले गांव-गांवों में गौशालाएं होती थीं, जो लोगों को एकजुट करने में सहायक थी। लगभग 800 साल बाद हम महसूस कर सकते हैं कि आज वही पॉलिसी लागू की जा रही है। सन 1226 में बदायूं के गवर्नर इल्तुतमिश ने गंगा किनारे से खोर नगर में प्रवेश किया। गायों के सींगों में जलती मशाल बांध रात्रि में छापा मारा। कुंवर राय सिंह गुरु गोरखनाथ के अनुयायी थे। गौशाला की गांव की गोहत्या के पाप के भय से लड़ना ठीक नहीं समझा। परिणाम स्वरूप खोरगढ़ छोड़ गोरखपुर चले गए। वहां खोराबाद बसाया। अब खोरगढ़ पर इल्तुतमिश का कब्जा हो गया। इल्तुतमिश ने खोरगढ़ का नाम शमशाबाद रख दिया। उधर दिल्ली में गर्मियों में पानी की कमी रहती थी। इस कारण शमशाबाद को सन 1228 में दिल्ली सल्तनत की राजधानी बनाया गया। लेकिन इस क्षेत्र का राजनीतिक रूप से अस्थिर होने की वजह से राजधानी एक बार फिर दिल्ली ले जाई गई।